नमस्कार, मैं हूं bipulpandey, आप देख रहे हैं Kisan Tak. मैं इस समय कानपुर में हूं, कानपुर के सोना गांव में, और यहां पर जो मैं आपको पेड़ दिखा रहा हूं ये देखने में बहुत इस समय खूबसूरत आपको नहीं दिखेगा, लेकिन इसकी खूबियां बहुत खूबसूरत हैं। और ये बताने के लिए हमारे साथ यहाँ के, अ, टीचर, अ, कह लें या फिशरीज़ की फार्मिंग करने कह लें कि फार्मर, अ, हैं यहाँ पे जय कुमार सिंह जी। जय कुमार सिंह जी, आप हमें जो बता रहे थे वो ज़रा इसकी खूबियाँ हमें बताइए।
जी विपुल जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। ये आप देख रहे हैं, ये अर्जुन का पेड़ है, वेल नोन प्लांट है और ये हमारे लिए मेडिसिन के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला प्लांट है। हाई बीपी या अगर आपको हार्ट की ब्लॉकेज की प्रॉब्लम है, इसकी आप अगर एक इंच से डेढ़ इंच का टुकड़ा आप ले लीजिए, रात को भिगो दीजिए और उस पानी को अगर आप प्रॉपर उबाल के पर डे लेते हैं, अगर दिन में दो बार भी ले सकते हैं। कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि इसके स्किन को डाल ही देते हैं पानी में, परमानेंट वही पानी पीते हैं। आपका ब्लॉकेज की प्रॉब्लम ख़त्म हो सकती है। हाई बीपी तो गारंटी के साथ ख़त्म हो जाएगा। ये बीपी के लिए तो बिल्कुल अमृत है। बीपी पेशेंट के लिए अगर जो दुनिया भर की महंगी दवाइयाँ खा रहे हैं, अगर उन दवाइयों के साथ इसको शुरू करें, धीरे-धीरे आप देखिएगा दवाइयाँ आपको लगभग ना के बराबर खानी पड़ेंगी, ये मेरी गारंटी है।
अच्छा, इसको खाली पेट, अ, पीने का बताएंगे या, अ, कितनी देर तक इनको इसको पानी में रखना होगा?
बिल्कुल देखिए, इसको पानी में रखने के लिए अगर आपको काढ़ा बना के पीते हैं तो आप रात में इसको भिगोइए और उसी पानी को आप इसको लगभग दस से पंद्रह मिनट बॉयल करिए। मैं नहीं कह रहा हूँ बिल्कुल आप आधा कर दीजिए, दस से पंद्रह मिनट बॉयल करिए, पानी ठंडा हो जाए या गुनगुनी चाय की तरह पीना चाहें, दोनों तरह से आप इसको पी सकते हैं। और
अच्छा, एक बात हम लोग भूल रहे हैं, ये पेड़ कौन सा है और इसकी खूबी क्या, पहचान कैसे करें लोग?
ये देखिए अर्जुन का पेड़ है। ये सामान्यतः इसमें इस समय पतझड़ का समय है, नहीं तो इसमें फलियां भी लगती हैं। मैं फली आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ। इसकी पत्ती लगभग यूकेलिप्टस की पत्ती से मिलती जुलती है और इसकी स्किन आप देख लीजिए, ये ग्रीन स्किन रहती है, बाद में थोड़ी सी ये इसका कलर डार्क होगा और ये डार्क होके ऐसी सांप की स्किन की तरह ये निकल जाएगी। और ये जो स्किन इसके बाद वाली है ये आपको इस्तेमाल करनी, ना कि ये वाली, ये आप हटा दीजिए। ये जो स्किन निकलती है इसकी छोटे-छोटे टुकड़े लीजिए। आप इस प्लांट को गमले में भी लगा सकते हैं और ये इसको ज़रूर लगाएं और धीरे-धीरे ग्रो करके आप इसका थोड़ा-थोड़ा इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। ये स्किन है, ये जैसे मैं अभी बता रहा था आपसे, इस स्किन को हमको पतला निकालना है, थोड़ा सा इसमें बल्कि ज़्यादा निकल गया, इसको हल्की पतला निकालना है हमको। और इस स्किन को ही हमको अगर ताज़ी रख सकते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप इसको छाया में सुखा भी सकते हैं। आपके लिए इतना छोटा टुकड़ा पर्याप्त है, बहुत ज़्यादा डालने का अगर ताज़ा है तो बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल करने के ज़्यादा लंबे टुकड़े की ज़रूरत नहीं है। आप इसको इतने टुकड़े को भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। अगर आप इसको सुखा लीजिए, आप साल दो साल रख सकते हैं, सुरक्षित रखिए अपने पास, आपके पास ये सुरक्षित बना भी रहेगा।